Kisan diwas का poster अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे बनाएं। उसके लिए सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ नाम और फ़ोटो आपको लगाना है और आपका बैनर और पोस्टर बनकर तैयार हो जाएगा। चलिए उसका प्रोसेस हम बताते हैं कि कैसे क्या करना है। सबसे पहले आपको बैकग्राउंड डाउनलोड करना होगा। उसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है, या मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में के अंदर लिंक दे दूंगा, जिसके माध्यम से भी आप लोग जा सकते हैं। चलिए हम बैकग्राउंड डाउनलोड करने का बताते हैं, आप लिंक के माध्यम से भी जा सकते हैं। यहाँ पे सर्च मार देना है P T S P N G dot in. Search मारने के बाद में देख सकते हैं इस तरफ का इंटरफेस खुल के बाहर आएगा। इंटरफेस खुलने के बाद में आप इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में देखेंगे यहाँ पे kisan diwas का poster kaise banaye, kisan diwas 2022 का poster kaise banaye, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में देख सकते हैं आप इस तरह से खुल जाएगा और खुलने के बाद में आप यहाँ से बैकग्राउंड को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड बटन पर हम क्लिक कर देंगे और ये हमारा बैकग्राउंड डाउनलोड हो गया। और यहाँ से इसके नीचे एक बॉर्डर है, बॉर्डर को भी डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि बैनर पोस्टर को एक अच्छा लुक देना है इसके लिए। चलिए डाउनलोड कर लेते हैं इसको भी। डाउनलोड करने के बाद में आपको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा जिसका नाम है pixellab. Pixellab आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं या आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, इसके माध्यम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। pixellab को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में इस तरह का इंटरफेस आएगा। सबसे पहले हमको बैकग्राउंड को ले लेना है। बैकग्राउंड को लेने के लिए सबसे नीचे जाएंगे और नीचे से दाएं साइड के दूसरे नंबर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में फ्रॉम गैलरी में जाएंगे। फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद में देख सकते हैं यहाँ पे मेरा बैकग्राउंड है जो अभी डाउनलोड किए हैं और इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं। ये हमारा ओके कर देंगे। ओके कर देने के बाद में इस तरीक़ा से आ जाएगा। उसके बाद में हम बॉर्डर लगा देंगे। बॉर्डर लगाने के लिए सबसे ऊपर चले जाएंगे और प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे और यहाँ से हम बॉर्डर को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से ओके कर देंगे और इसको बॉर्डर को हम फुल साइज कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे अभी फुल साइज नहीं है। इसको फुल साइज करने के लिए फिर बीच वाले, नीचे के बीच वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पे रिलेटिव साइज है, रिलेटिव साइज पर क्लिक कर देंगे और इसको पूरा हंड्रेड कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारा बॉर्डर जो है पूरे बीच में नहीं है। अब इसको हम बीच में कर देंगे। बीच में करने के लिए रिलेटिव साइज, रिलेटिव साइज के जस्ट बगल में यहाँ पे है रिलेटिव पोजीशन, इस पर क्लिक करेंगे और ये ऐसे और इस तरीक़ा से आप कर सकते हैं। बीच में हो गया। इसको चलिए इसको लेयर को लॉक कर देते हैं। लेयर को लॉक करने के लिए ऊपर आ जाएंगे। ऊपर आने के बाद में यहाँ से लेयर को लॉक कर देंगे। देख सकते हैं ये दोस्तों हिल नहीं रहा है। ये न्यू टेक्स्ट है जो इसमें हम नाम लिखेंगे, बट अभी डिलीट कर देते हैं। चलिए इसमें हम बताते हैं कि फ़ोटो कैसे लगाएंगे। फ़ोटो लगाने के लिए यहाँ सबसे ऊपर प्लस का जो आइकन है इस पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पे चले जाना है। फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद में यहाँ पे हमको आप जहाँ पे भी PNG बनाए हुए हैं वहाँ पे चले जाइएगा और वहाँ से अपने फ़ोटो को ले लीजिएगा। फ़ोटो का PNG बना के रखिएगा। और यहाँ से हम दिनेश लाल यादव निरहुआ का फ़ोटो ले लेते हैं।
और ये अपने अनुसार देख सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, छोटा बड़ा साइज कर सकते हैं। यहाँ से हम ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद में इसको हम छोटा कर लेंगे। छोटा करने के बाद में हम इसको यहाँ छोटा करने के बाद में यहाँ से हम इसको लगा देंगे। इसको लगाने के बाद में टू बैक कर देंगे। टू बैक कर दिए, ये जो मेरा फ़ोटो है अंदर में चला गया। और इसमें अब अपना फ़ोटो लगा लीजिएगा और इसमें नाम अब लिखना है, नाम लिखना है। चलिए नाम लिखना बताते हैं। सबसे नीचे के ए वाला ऑप्शन पे चले जाना है, इसको क्लिक करना है, टेक्स्ट को क्लिक कर देना है। टेक्स्ट को क्लिक करने के बाद में एडिट का ऑप्शन आएगा, इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लिख देते हैं दिनेश लाल यादव। यहाँ पे हम लिख दिए हैं दिनेश लाल यादव। इसको दोस्त दोस्तों फॉन्ट्स को चेंज कर देते हैं। यहाँ पे इसमें क्लिक रहना चाहिए। क्लिक रहने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं ए बी का ऑप्शन आएगा, ए बी का ऑप्शन को हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पे नीचे चले जाएंगे। दोस्तों और भी आप फॉन्ट्स अपने मोबाइल में डाउनलोड करना चाहते हैं तो वहाँ से उसका भी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हैं कि pixellab में फॉन्ट्स को कैसे ऐड करना है। यहाँ से चलिए हम फॉन्ट्स को चेंज कर लिए। चेंज करने के बाद में देखते तरह रहे हैं, इस तरीक़े से बदल जाएगा। बदलने के बाद में इसको हम यहाँ पे लगा लेंगे। लगाने के बाद में यहाँ पे आप अपना जो भी यूज़र नेम है उसको लिख सकते हैं सोशल मीडिया का। यहाँ पे हम लिख देते हैं दिनेश लाल ऑफिशियल। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ लिख दिए है। चलिए इसका भी फॉन्ट चेंज कर देते हैं। इसको भी चेंज करने के लिए इसमें क्लिक रहना चाहिए और इस तरीके से आप स्लैश करके ए बी के ऑप्शन में जाएंगे फॉन्ट के और यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आप लिखना चाहते हैं ऊपर शो कर रहा होगा। आपको जो भी अच्छा लगे लिख लीजिएगा आप अपने अनुसार। इसको छोटा करके यहाँ पे बैठा लेंगे और इधर में दोस्तों आप लिख लेंगे, यहाँ पे लिख देते हैं हम सांसद, यहाँ पे लिख देते हैं हम सांसद आजमगढ़। देख सकते हैं दोस्तों हमारा बैनर पोस्टर तैयार हो गया है। इसको अब हम अपने गैलरी में सेव कर लेते हैं। गैलरी में सेव करने के लिए सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको ऊपर चले जाना है। ऊपर जाने के बाद में ये जो बीच में शेयर का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में देख रहे हैं इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इसको सेव टू गैलरी कर लेंगे। ये हमारे गैलरी में सेव हो गया है। चलिए हम आपको गैलरी में भी दिखा देते हैं। यहाँ पे आ जाएंगे एल्बम में और यहाँ पर एल इमेज में आते हैं, आपको यहाँ पे दिखा सकते हैं। ये देख लीजिए, दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और भी ऐसा ही वीडियो में लाते रहता।